चीनी कंपनी Xiaomi ने दिल्ली में हुए एक इवेंट के दौरान Redmi Note five और Redmi Note five Pro के स्मार्टफोन को भारत में लॉन्च कर दिया है। दोनों स्मार्टफोन को flipkart के अलावा एम आई डॉट कॉम और रिटेल स्टोर पर भी उपलब्ध कराया जाएगा। कंपनी ने इस फोन के तीन जी बी रैम और बत्तीस जी बी स्टोरेज वाले वेरिएंट की कीमत नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखी है, तो वहीं इसके चार जी बी रैम और बत्तीस जी बी स्टोरेज वेरिएंट की कीमत ग्यारह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखी है। यह फोन ब्लैक, ब्लू, गोल्ड और रोज गोल्ड रंग में उपलब्ध होगा। दोनों ही वेरिएंट की बिक्री flipkart, एम आई डॉट कॉम और एम आई होम स्टोर पर बीस फरवरी से शुरू होगी। इसमें पाँच पॉइंट नौ नौ इंच का फुल एच डी डिस्प्ले है। साथ ही dual SIM Xiaomi Redmi Note five Android Nougat पर आधारित M I U nine पर चलता है। इस फोन में फिंगरप्रिंट सेंसर भी होगा। Xiaomi Redmi Note five में बारह मेगापिक्सल का रियर कैमरा है। इसके कनेक्टिविटी फीचर में four G VoLTE, WiFi band eight zero two point one one, Bluetooth three point five M M headphone jack और माइक्रो यू एस बी शामिल है। बैटरी चार हज़ार एम ए एच की है जो फास्ट चार्जिंग को सपोर्ट करती है। इस फोन के चार जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज वेरिएंट की कीमत तेरह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये से शुरू होगी। वहीं इसके दूसरे वेरिएंट की कीमत सोलह हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये रखा है, जिसमें आपको छह जी बी रैम और चौंसठ जी बी स्टोरेज वाला वेरिएंट मिलेगा। इसमें पाँच पॉइंट नौ नौ इंच का फुल एच डी डिस्प्ले है। साथ ही L E D flash module के साथ इसमें ड्यूल रियर कैमरा दिया गया है। पिछले हिस्से पर एफ टू पॉइंट टू अपर्चर वाला बारह मेगापिक्सल का प्राइमरी कैमरा है। इसके साथ जुगलबंदी में मौजूद है एफ टू पॉइंट ज़ीरो aperture वाला बारह मेगापिक्सल वाला सेंसर। फ्रंट पैनल पर बीस मेगापिक्सल का Sony I M X three seventy six sensor है। इस फोन में बैटरी चार हज़ार एम ए एच की है। इसके बारे में दावा किया गया है कि लगातार चौदह घंटे तक के वीडियो प्लेबैक चल सकता है।